Good morning class. बच्चों, आज हम चैप्टर नंबर फोर्टीन पढ़ेंगे। ये मैंने पहले छोड़ दिया था। इसमें एक कविता है, एक नई कविता जिसे हम पढ़ेंगे और इसे समझेंगे। इसका नाम है सीख। सीख यानी मैनर्स। बच्चों, संस्कार हर व्यक्ति के लिए बहुत ही ज़रूरी है और कुछ ऐसी बातें होती हैं जिसे जीवन में सीखना बहुत ही ज़रूरी है और हर व्यक्ति के लिए यह ज़रूरी हो जाता है कि वह मैनर्स को सीखे। अगर किसी व्यक्ति में मैनर्स है, संस्कार है, तो वह इंसान खुद ब खुद दिन पर दिन उसके जीवन में अच्छाइयाँ आती जाती हैं। तो आइए हम इस कविता को पहले पढ़ते हैं और फिर उसे समझते हैं। मन लगाकर पढ़ो, खूब ऊँचे चढ़ो, मेल से सब रहो, कुछ बुरा मत कहो। इसमें हमें कहा जा रहा है इन पंक्तियों में कि हमें मन लगाकर पढ़ना चाहिए, यानी हम जितनी देर भी पढ़ाई करें वह मन लगाकर करें, किसी को धोखा देने के लिए ना करें। अगर हम किसी को धोखा दे रहे हैं कि हम अपने सामने बुक खोले हुए हैं और हम पढ़ रहे हैं, लेकिन हम कुछ और ही काम कर रहे हैं, हमारा ध्यान कहीं और है, तो हम दूसरों को धोखा नहीं दे रहे हैं, बल्कि अपने आप को धोखा दे रहे हैं। क्योंकि जो मनुष्य जीवन में परिश्रम करता है वह बहुत ही आगे बढ़ता है। खूब ऊँचे चढ़ो, यहाँ इसी बात को कहा गया है कि परिश्रम का फल बहुत ही मीठा होता है। अगर इंसान परिश्रम करेगा तो उसे उसकी उसे सफलता अवश्य मिलेगी। मेल से सब रहो। दूसरी बात यहाँ और कही जा रही है कि हर इंसान को मेल से रहना चाहिए, यानी आपस में प्रेम से रहना चाहिए। कुछ बुरा मत कहो, किसी के बारे में हमें ना बुरा सोचना चाहिए और ना ही बुरा कहना चाहिए, क्योंकि हमारे अंदर जैसे जैसे विचार आएँगे, हम जैसा बोलेंगे वैसे ही हमारे अंदर विचार आएँगे। इसलिए हमें अपनी वाणी में मधुरता को लाना चाहिए। अगर हम अपनी वाणी में मधुरता को रखेंगे तो हमारा मन भी उतना ही मधुर रहेगा। इसलिए ना तो हमें बुरा कहना चाहिए और ना ही बुरा सुनना चाहिए।
आगे है, वैर को छांट दो, प्यार को बांट दो, मत किसी से, सॉरी, मत किसी से डरो, सबका आदर करो। इन पंक्तियों में कवि कह रहे हैं कि वैर को छांट दो, यानी हमें किसी से दुश्मनी नहीं करनी चाहिए। अगर हम दुश्मनी करेंगे तो बदले में हमें शत्रुता ही मिलेगी। इसलिए हमें किसी को शत्रु भी नहीं बनाना है और किसी से दुश्मनी भी नहीं करनी चाहिए। अगर हम आपस में प्यार बांटेंगे तो बदले में भी हमें प्यार ही मिलेगा। मत किसी से डरो, सबका आदर करो और हमें पूरे विश्वास के साथ हर काम करना चाहिए। हमेशा मन में किसी प्रकार का डर या भय पैदा करके अपने काम को आगे नहीं करना चाहिए। सबके साथ हमें आदरपूर्वक रहना चाहिए, यानी हर किसी की इज्जत करनी चाहिए। अगर हम दूसरों की इज्जत करेंगे तो बदले में भी हमें इज्जत और प्यार ही मिलेगा। आगे की पंक्तियाँ हैं, झूठ बोलो ना तुम, व्यर्थ डोलो ना तुम, फूल बन कर जियो, प्यार का रस पियो। इन पंक्तियों में कवि कह रहे हैं कि हमें झूठ नहीं बोलनी चाहिए। अगर हम झूठ बोलेंगे तो हमें उसकी दिन धीरे धीरे आदत बनती जाएगी और फिर हम एक झूठ के बदले दूसरे झूठ और दूसरे झूठ को छुपाने के लिए फिर तीसरे झूठ को बोलेंगे। इस प्रकार ये आदत हमारी बढ़ती ही जाएगी। इसलिए हमें कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए, हमेशा सच का साथ देना चाहिए, क्योंकि सच का मार्ग हमेशा सीधा और सरल होता है। व्यर्थ डोलो ना तुम। यहाँ इन पंक्तियों में कवि कह रहे हैं कि हमें कोई भी बेकार की चीज़ नहीं करनी चाहिए, अपने मन को इधर उधर व्यर्थ में या बेकार में इधर उधर नहीं लगाना चाहिए और हमें अपने हर काम को बहुत ही सरलता और ईमानदारी से करनी चाहिए। फूल बन कर जियो, प्यार का रस पियो। हम अपने काम को जितनी भी ईमानदारी से करेंगे, हमारा जीवन उतना ही सरल और सुंदर बनेगा और जीवन का आनंद सही रूप में हम तभी उठा पाएँगे। इसलिए इन, इस कविता के माध्यम से कवि शिशुपाल सिंह निर्धन हमें एक सरलता का पाठ पढ़ा रहे हैं, एक ऐसी सीख दे रहे हैं जिससे आप सभी अपने मन को साफ और निर्मल रखें, खुद भी अपने आप से प्यार करें, दूसरों को भी प्यार दें, दुश्मनी को छोड़ दें और हर किसी की इज्जत करें, क्योंकि हम जैसा व्यवहार करेंगे बदले में हमें वही व्यवहार वापस मिलेगा और तभी हमारा जीवन आनंदपूर्वक हम जी सकते हैं। तो यह कविता शिशुपाल सिंह निर्धन द्वारा लिखी गई है। इसमें कुछ कठिन शब्द हैं, जैसे ऊँचे, बुरा, वैर। वैर का मतलब दुश्मनी होता है। आगे है झूठ, व्यर्थ। व्यर्थ का मतलब बेकार होता है। डोलो मतलब हमें व्यर्थ या बेकार नहीं डोलना चाहिए। प्यार, प्यार का मतलब स्नेह और पियो, पियो का मतलब प्यार का रस पियो, यानी आनंदपूर्वक जीवन व्यतीत करो। तो ये जिन शब्दों को मैंने रेखांकित किया है, इसे आप कठिन शब्द के रूप में लिख लेंगे। यहाँ कुछ शब्दार्थ भी दिए हुए हैं, जैसे ऊँचे चढ़ना, उन्नति करना, डोलना। डोलना का अर्थ होता है इधर उधर घूमना। वैर, वैर का मतलब हुआ दुश्मनी। प्यार का रस पीना यानी आपस में एक दूसरे से प्रेम करना। आदर, आदर का मतलब होता है इज्जत। और व्यर्थ, व्यर्थ का मतलब हुआ बेकार। तो शब्दार्थ को भी आप लिख लेंगे और इसे याद भी कर लेंगे। यहाँ कुछ प्रश्न उत्तर दिए हुए हैं। हमें किस तरह पढ़ना चाहिए? तो आपने कविता में देखा कि हमें हमेशा मन लगाकर पढ़ना चाहिए। दूसरा है, हमें कैसी बात नहीं करनी चाहिए। तो कविता में आपने देखा कि हमें बुरी बात नहीं करनी चाहिए। यहाँ पर आपने देखा कि कुछ बुरा मत कहो, तो आप क्या कहेंगे? हमें बुरी बात नहीं कहनी चाहिए। हमें सबके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए? तो आप क्या कहेंगे? हमें सबके साथ प्रेम पूर्वक व्यवहार करना चाहिए, यानी प्यार पूर्वक हमें रहना चाहिए। प्यार का रस पीने का क्या अर्थ है? प्यार का रस पीने का अर्थ है कि अगर हम किसी भी व्यक्ति को प्यार देंगे, विश्वास देंगे, तो बदले में भी हमें वही चीज़ मिलेगा। तो कहने का मतलब यह हुआ कि अगर हम दूसरों को प्यार देंगे, आदर देंगे और इज्जत देंगे तो हमारा जीवन भी बहुत ही सरल, सुंदर और आनंदपूर्वक होगा। और हमारा जीवन अगर आनंदपूर्वक होगा तो हम बहुत ही निश्चिंत के साथ अपने जीवन को व्यतीत करेंगे, यानी शांतिपूर्वक अपने जीवन को व्यतीत करेंगे। यानी अगर आप किसी को कुछ देते हैं तो बदले में भी आपको उतना ही प्यार मिलेगा। यहाँ है, नीचे लिखी पंक्तियों से आप क्या समझते हैं? खूब ऊँचे चढ़ो। खूब ऊँचे चढ़ो का मतलब होता है जीवन में बहुत ही सफलता पाओ। दूसरा है वैर को छांट दो। वैर को छांट दो का क्या अर्थ होता है? दुश्मनी को छोड़ दो, यानी हर किसी से बेमतलब की जो हम शत्रुता ठान लेते हैं, हमें वह शत्रुता नहीं अपनानी चाहिए। हमें शत्रुता के जगह प्यार ही देना चाहिए। व्यर्थ डोलो ना तुम। इन पंक्तियों का अर्थ है कि हमें इधर उधर की फालतू बातों पर अपना समय व्यतीत नहीं करना चाहिए, बल्कि ऐसी बातें और ऐसे काम में ध्यान लगाना चाहिए जो कि जीवन में ज़रूरी हैं, जिससे हमारा भी भला हो और दूसरों का भी भला हो। फूल बनकर जियो, यानी अगर आप अच्छा काम करोगे तो भगवान भी उसका नतीजा आपको अच्छा ही देगा, इसलिए आपका जीवन और भी सुंदर बन जाएगा। इसलिए आप प्यार दो और बदले में प्यार पाओ।
यहाँ है पंक्तियाँ पूर्ण कीजिए। ये कविता की पंक्तियाँ हैं, इसे यह अधूरी है, इसे आपको पूरा करना है। जैसे मेल से सब रहो, कुछ बुरा मत कहो, मत किसी से डरो, सबका आदर करो। तो इसे आप अपने बुक में कविता देख करके आप लिख लेंगे। अगला है प्रश्न, तुक मिलाइए, पढ़ो। पढ़ो का जैसे एक एग्जाम्पल के रूप में दे दिया गया है, चढ़ो। उसी प्रकार जियो, जियो का राइमिंग वर्ड क्या होगा? पियो। रहो, रहो का राइमिंग वर्ड हो गया कहो। उसी तरह यहाँ भी है डरो, डरो का राइमिंग हो गया करो। बोलो, बोलो का हो गया डोलो। और छांट, छांट का अर्थ हो गया, सॉरी राइमिंग हो गया बाट। तो यह इस तरह से आपको राइमिंग वर्ड मिलाना है। अगला प्रश्न है, कविता के अनुसार ठीक कथन पर टिक का तथा गलत पर गलत का निशान लगाइए। मन लगाकर पढ़ो, यह सही होगा। वैर को पाल लो, यह गलत है। सबका अपमान करो, यह भी गलत है। और झूठ बोलो ना तुम, यह भी सही है। ये भाषा बोध आप खुद से अब करेंगे, आप उतना दिन में सीख गए होंगे तो इस भाषा बोध को आप खुद से करने की कोशिश करेंगे। मैं आपको पीडीएफ भेज दूंगी। यहाँ जितने भी रेखांकित शब्द हैं सबको आप कठिन शब्द के रूप में लिखेंगे। शब्दार्थ को आप अपने नोट कॉपी में उतार लेंगे और उसे याद भी करेंगे और क्वेश्चन आंसर मैं भेज दूंगी, उसे आप लिख लेंगे। तो ये कविता आप पढ़ेंगे और उसे समझेंगे। Thank you.